अब उनके बाद उनके बेटा, फिर उनके पोता, फिर उनके नाती, यहां की जनता अब उसको कबूर नहीं कर रहे हैं और इस राज़ितिक बंधुआ गिरी को उतार फेकने के लिए बेला गंज की समस्त जनता की संकल्पीत हो चुकी है बेला गंज उप्चुनाओं में हमारी जीत सुनिश्चित है लगबग पूरे छेतर का मैंने भर्मन किया और मद्दाताओं की नबज ते टोली सारे मद्दाताओं में नितीश कुमार जी के विकास कार्जों के प्रती गजब का आकर्शन है और सारे लोग मानिय मनुर्मा देवी को जीताने के लिए कमर कसे हुए है इसके दो प्रमुक कारण है पहला कारण यह है कि एक खास परिवार की राजदितिक इजारेदारी बन चुका है बेला गंज लोग उस राजदितिक जमिंदारी से मुक्ती चाहते हैं बेला गंज की जनता चाहती है कि परिवार विश्यस के दायरे से हम मुक्त हो परिवार बात का सबसे घणित उदारन बेला गंज में दिखाई दे रहा है पिता के बाद पुत्र को सप्ता हस्तान तरण लोगों में इस बात को लेकर घोर नाराजगी है और इस राजदितिक बंधुआ गिरी को उतार फेकने के लिए बेला गंज की समस्त जनता की संकल्पीत हो चुकी है वहीं दूसरी हो नितीश कुमार जी का विकास कार्ज लोगों के सामने है जन जीवन के प्रतेक छेत्र में चाहे वह सिक्षा हो, चिकित्सा हो, रोड हो, सरक हो, पूल हो, पुलिया हो या फिर जन सुविधा हो प्रतेक मोर्चे पर मान्य नितीश कुमार जी की सरकार ने जो किर्तेमान कायम किया है उससे लोग काफी प्रभावित है और मुझे आशा ही नहीं पूल विश्वास है कि बेला गंज की जनता मनुर्मा देवी जी को भारी मतों से विज़ई बनाएगी 35 साल से सरक खुटा गड़ी है जह लगता है, कवरा पाएंगे उखुटे को देखिए 35 साल से खुटा गड़ा हुआ है तो प्रतियक दौर के राधितिक मुहावरे अलग-अलग होते हैं वो दौर कुछ और था, ये दौर कुछ और है अब उस 35 साल की शाषन बेवस्था से 35 साल के नित्रतों से अब लोगों में बुरी तरह अकुताहाट हो चुकी है लोग पूरी तरह उग चुके हैं और हमें लगता है कि इस बार ये खुटा न केवल उखड़ेगा बल्कि बहुत मजबूत खुटा गड़ेगा भी परिवर्तन तो दिख रहा है आपको भी दिख रहा होगा आपको तरकार है सारी जनता की आखों में परिवर्तन की बयार दिखाई दे रही है सारे लोग परिवर्तन के लिए कमरकस चुके हैं समाज का प्रतेक वर्ग प्रतेक तबगा चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान हो चाहे वो किसी भी जाती का हो सारी जातियों और वर्गों में परिवर्तन को लेकर एक बड़ी लहर भार रही है और विपक्षियों को इस लहर को सोचने समझने और सूहने किया वशकता है क्या अपिल करेंगे बेला गन्ज की जनता से जेडियू के एक साधारन सिपाही होने के नाते मैं यह अफिल करना चाहूंगा कि आप लोग जातपाच से उपर उठकर विकास के नाम पर भोट दे क्योंकि आपके सामने दो विकल्प है या आप विकास की धारा में बहें या फिर जातिवाद और परिवारवाद की धारा में बहें नितीश कुमार जी ने 2005 के बाद यह दिखा दिया है कि किसी भी प्रदेश के सत्ता का संचानल जन हित में कैसे किया जाता है जनता का अधिक्तम कल्यान ना के वो लोगों के बलकि उनके आने वाली पीड़ी की भी चिंता आज देखिए कि सबसे बड़ा तबका बिहार में महिलाओं का है नितीश कुमार जी ने बिहार में 2006 में पंचायती राज और 2007 में नगर निकायों में महिलाओं के लिए जो पंचायती राज में आरक्षन की बेवस्था की वहां से सुरुवात करके आज सरकारी नोकरियों में महिलाओं को आरक्षन समेथ पुलिस बल में आरक्षन बना के बल महिलाओं की बात बर्कि समाज का प्रतेक तबका आप अती पिछले बर को ले लिजिए, जो करपुरी ठाकुर लालु जादव के लिए कपटी ठाकुर थे, लालु जी मजाक में कपटी ठाकुर कहा करते थे करपुरी ठाकुर को, आज उसी अती पिछले तबके के लिए, मितीश कुमार जी ने विकास के गंगा बहा दिया है, इतने तरह के समाजिक बंदिशों का सिकार था, प्रशास्निक आतताई का सिकार था, और आज देखिए, महादलित समाज का देखती 26 जनवरी और 15 अगस्त को जंडो तोलन करता है, और पूरे प्रशास्निक देकारी उसके सामने हाथ बानके खड़े रहते हैं, तो ये होता है महादलितों का जागरन, महादलितों का जागरन, अती पिछों का जागरन, महिलाओं का जागरन, जो हमारे नितीश कुमार्जी ने किया, समान्य वर्गों के लिए, प्रतेक वर्ग, बिहार में कोई ऐसा वर्ग नहीं है, जिसके लिए नितीश कुमार की सरकार काम नहीं कर है तो मुझे लगता है कि बेला गंज की जंता प्रबुद्ध है समझदार है सिक्षित है उसे बहुत साथ ज्यादा समझाने की आवशकता नहीं है लोक सारी बातों को समझ चुके हैं और नितीश कुमार जी के पूरी मजबुती से लंबंध हो चुके हैं नवल शर्मा जेडिव प्रबक्ता बेला गंज बिदान सवाग की जंता मूड बना लिया है बदलाव का और एक सवाल हमारे साथी से पूछ रहे थे कि 35 बरस का सासन है उटा कैसे कवरेगा आपको याद होगा कि 40 बरस कॉंग्रेस क कवर गया था तो अबरी बार निश्चित रूप से यहां से मनुर्मा देवी चुनाव जितेंगी एंडिये का लहर है और बेला गंज की जंता बन बना चुकी है कि अबरी बार बदलाव चाहिए चुकी एक ड्यक्ति को तो उन्होंने बनाते आ गया अब उनके बाद उनके पोता फिर उनके नाती यहां की जंता बुसको कबूल नहीं कर रही है इसलिए जंता ने मन बनाया है कि अबरी बार मनुर्मा देवी को जिताना है तीर चाप को भोड़ देना है और एंडिये के हाथ को मजबूत करना है और जब बेला गंचुनार जितके जाएंगे फिर हुआ आपको भी पता चलता होगा सब एक सोरम बोल रहे हैं कि यह सीट किसी की पिता जी कप नहीं है कि जीवन बरे कहीं आदमी रहेगा बदलाव संसार का नियम है कभी धूप कभी च्छाया कभी जाड़ा होते रहा है आगे भी होगा और यहां अबरी बार मनुर्मा देव कि सो में सो परसेंट चुनाल जीत रही है और यहां से जीत करके जाएंगी यह जनता ने मन को बना लिया है ठान लिया है क्या कहेंगे बेला गंज वासनों से मेरा अंद्रोध है कि आप सभी लोग एंडिये को भूट दे करके तीर चाप एक नंबर पर है मनुर्मा देवी का चुनाल चिन तीर चाप को भूट दे करके चुनाल जीताइए और एंडिये के हाथ को मजबुत करिये और बिहार में निफिस कुमार जी को जो विकास की धारा बह रहा है उसमें सहयो करने का अपिल करने कि बसिष्ट सी मेरा नाम हुआ ऐसे तुम परदेश के महास सचीव है और यहां के चुनाओ परभारी है और अपने प्रत्यासी जनता दलियू के प्रत्यासी एंडिये समर्थिक जो है स्रीमती मनुर्मा देवी जी उनके फक्ष में जनता से अपील करने आए कि मन्य मुखमंतरी नितिश कुमार जी के सांतिय मंचैन और विकास को आजाना है उनको और मजबूत करना है मनुर्मा देवी जी को बोट करिए और जिताइए और बिहार में सांतिय मंचैन जो चल रहा है इसको और मजबूत करिए